Hello India, welcome to Indian AI production. Computer vision using deep learning beginner to professional hands on Python course in Hindi में OpenCV tutorial पार्ट 16 में आज हम देखने वाले हैं कि आपके पास कोई एक इमेज है, उस इमेज में मल्टीपल चैनल्स है, तो उस मल्टीपल चैनल को आप किस तरीके से split करेंगे और इसी के साथ मान लो आपके पास मल्टीपल चैनल सेपरेट है, राइट, तो उस मल्टीपल चैनल को आप किस तरीके से मर्ज करके आप उसको एक इमेज के रूप में शो करेंगे, तो इसके बारे में आज हम पूरा डिटेल में स्टडी करेंगे। तो चलो इस ट्यूटोरियल को स्टार्ट करते हैं। आज का ट्यूटोरियल स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको OpenCV tutorial की जो प्लेलिस्ट है वो आपको एक्सेस करनी पड़ेगी ताकि आज का ट्यूटोरियल आपको समझने में आसानी होगी। और हमारा पिछला ट्यूटोरियल पार्ट नंबर 15 में हमने डिस्कस किया था कि how to convert image colour using C V two dot C V T colour function, तो इसको हमने पूरे डिटेल में समझाया था और आपको ये ट्यूटोरियल देखना पड़ेगा ताकि आज का ट्यूटोरियल आपको समझने में आसानी होगी, राइट। तो चलो आज के ट्यूटोरियल के ऊपर हम जंप करते हैं। तो आज का हमारा ट्यूटोरियल है how to split image in a single channel and merge multiple single channels. Okay, तो सबसे पहले आपके पास एक इमेज होनी चाहिए, तभी हम split and merge operation perform करेंगे। तो चलो यहाँ पर हमारा कोड है, ये कोड क्या करेगा, हमारे डायरेक्टरी में से एक इमेज को रीड करेगा, राइट, और उस इमेज को शो करेगा। तो चलो सबसे पहले देखते हैं कि हमारे पास कौन सी इमेज है। तो इस कोड को मैं एग्जीक्यूट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर हमारे पास ये मॉडल की इमेज है। अब इस इमेज के ऊपर हम क्या करेंगे, split and merge operation perform करेंगे। तो चलो इस इमेज को मैं क्लोज करता हूँ। तो अभी हमारा सबसे पहला टास्क क्या है, split image using NumPy array. तो हमारे पास एक इमेज है, जैसे कि अभी जो हमारे पास इमेज है वो थ्री चैनल में इमेज है। अब उस इमेज को हमें पर्टिकुलर चैनल split करना है, तो हमारे पास एक दो ऑप्शन है, एक है NumPy Indexing का इस्तेमाल करके और दूसरा है हमारे पास जो फंक्शन है c v two dot split function. यहाँ पर हमारे पास मेजर दो डिफरेंस मिलेंगे NumPy indexing and c v two dot split में, राइट। तो चलो सबसे पहले हम बात करते हैं NumPy Indexing के बारे में। तो यहाँ पे हमारे पास जो इमेज है वो इमेज कौन से वेरिएबल में अवेलेबल है, I M G variable में अवेलेबल है। तो उस इमेज को सबसे पहले मैं शो करता हूँ इन नंबर के फॉर्मेट में, हमने उसको तो विजुअलाइज कर लिया इस कोड का इस्तेमाल करके। तो चलो उसको हम विजुअलाइज करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास जो इमेज है वो इमेज आपको इस तरीके से दिखेंगे। एक्चुअली जो हमारे पास जो इमेज है जो स्टोर होती है वो नंबर के फॉर्मेट में स्टोर होती है, और उसके बाद ये जो हमारे पास नंबर नंबर है, राइट, ये नंबर क्या है, ये लाइट की इंटेंसिटी है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर हमारे पास जो इमेज है उसका शेप हमें देखना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर नीचे आएंगे और उसके बाद जस्ट मैं कुछ सेल यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ। तो हमारे पास इमेज है, उसके बाद हम यहाँ पर लिखेंगे डॉट शेप। तो हमारे पास इमेज का शेप क्या है, हमारे पास हाइट है इमेज की seven hundred twenty pixel and उसकी विड्थ है हमारे पास 1280 पिक्सल। और यहाँ पर हमारे पास थ्री का मतलब क्या होता है, थ्री चैनल से हमारे पास टोटल थ्री मैट्रिक्स है, राइट। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, अभी थ्री मैट्रिक्स का मतलब क्या होता है कि जो भी हमारे पास इमेज है उसमें टोटल जो भी हमारी इमेज है वो कलर इमेज है, तो जब कलर इमेज रहती है तो हमारे पास टोटल थ्री चैनल रहते हैं, एक है ब्लू, दूसरा है ग्रीन एंड तीसरा है हमारे पास रेड। ये टोटल थ्री चैनल्स रहते हैं। तो हमें उस पर्टिकुलर चैनल को एक्सेस करना है तो हम क्या करेंगे, मतलब हमें Split करना है। हमारे पास जो इमेज है, थ्री डायमेंशन इमेज है, उसको हमें Split करना है तो हम क्या करेंगे, तो कुछ नहीं, हमारे इमेज का नाम लिखना पड़ेगा, राइट। उसके बाद हमें लेना है स्क्वायर ब्रैकेट और उसके बाद हमारे पास थ्री वैल्यूज हमें देनी पड़ेंगी। फर्स्ट यहाँ पर कोलन, इसका मतलब ये होता है कि हमें सारे के सारे इमेज में जितने भी रोज है वो रोज चाहिए। सेकंड का मतलब होता है कि इमेज में जितने भी कॉलम्स है वो हमें कॉलम चाहिए। इमेज यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ, इसका मतलब होता है कि मैट्रिक्स, राइट। और उसके बाद हमें क्या करना है, हमारे पास टोटल थ्री चैनल्स है, राइट। तो थ्री चैनल्स में से हमें कौन सा चैनल चाहिए, तो जो फर्स्ट चैनल होता है वो ब्लू होता है, सेकंड चैनल होता है वो ग्रीन होता है एंड थर्ड चैनल होता है वो रेड चैनल होता है। अब यहाँ पर इंडेक्सिंग भी उसी के हिसाब से होती है, जैसे कि हमारे पास चैनल है, ब्लू इक्वल्स टू इंडेक्सिंग होगा जीरो, ग्रीन इक्वल्स टू होगा वन एंड रेड इक्वल्स टू होगा टू। यहाँ पर हमारे पास ये इंडेक्सिंग है मैट्रिक्स की, राइट। तो अभी हमें क्या करना है, हमें ब्लू चाहिए तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे जीरो और इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास ये जो मैट्रिक्स मिला है ये मैट्रिक्स है ब्लू चैनल का। अब इसका आपको शेप देखना है तो आपको जस्ट कॉपी करना है और नीचे आकर पेस्ट करना है और उसके बाद यहाँ पर लिखना है डॉट शेप, राइट। तो यहाँ पर हमें जो अरे मिलेगा वो टू डायमेंशन अरे है। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास है हाइट एंड हमारे पास है विड्थ। जब आपकी कलर इमेज रहती है तो आपकी जो इमेज का डायमेंशन रहता है वो थ्री डायमेंशन रहता है, इस चीज का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये जो हमारे पास अभी इमेज मिली है, राइट, ये जो हमारे पास फर्स्ट चैनल मिला ये ब्लू चैनल है और उसके बाद आपको Split करना है, आपको चाहिए ग्रीन चैनल। तो आप क्या करोगे, इसी कोड को डायरेक्ट कॉपी करोगे और यहाँ पर आप लिखोगे जीरो के जगह पर आपको इंडेक्स लिखना पड़ेगा ग्रीन चैनल का। तो ग्रीन चैनल का इंडेक्स क्या है, वन है, तो हम लिखेंगे वन और उसके बाद हम एग्जीक्यूट करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास जो इमेज मिली है वो ग्रीन चैनल की इमेज मिली है। ये भी वन डायमेंशन है, आप इसको शेप को प्रिंट कर सकते हो। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, हमें चाहिए red image, right. Red image का हमें चैनल चाहिए तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर उसका इंडेक्स लेंगे दो, राइट, और उसको एग्जीक्यूट करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास ग्रीन चैनल की जो वैल्यू है, ग्रीन चैनल का जो मैट्रिक्स है वो हमें मिल चुका है। अब यहाँ पर आप देखोगे कि यार हमारे पास जो वैल्यूज है ये मिलती जुलती वैल्यू है, राइट। बट यहाँ पर आप ऑब्जर्व करेंगे तो जैसे कि जीरो इंडेक्स में जो हमें वैल्यू मिली है ब्लू की, ये 54, ये इंटेंसिटी है, ध्यान रखना इंटेंसिटी है। नेक्स्ट क्या है, ये 52, ये भी इंटेंसिटी वैल्यू है, किसकी, ग्रीन कलर की। ये क्या है, ये जो इंटेंसिटी ये रेड कलर की इंटेंसिटी वैल्यू है, राइट। तो तीनों को कंबाइन करके हमें क्या मिलता है, हमें कलर मिलता है। तो जैसे कि आप, आप कंसीडर करो कि आपको कलर इमेज चाहिए तो आपके जो डिस्प्ले रहता है उस डिस्प्ले में एक पिक्सल के जगह पर वहां पर जस्ट कंसीडर करो कि आपके पास थ्री लाइट्स है, थ्री लाइट्स एकदम छोटे लाइट है जो आपको दिखेंगे नहीं। अब क्या होता है कि जब ये जो ब्लू चैनल की जो वैल्यू है 54, जब उसको 54 इंटेंसिटी मिलेंगी, उसी के साथ उसको 52 इंटेंसिटी मिलेंगी एंड 52 इंटेंसिटी मिलेंगी, तो इसका आपको कोई पर्टिकुलर कलर मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर ग्रीन लाइट भी चलूंगा, यहाँ पर ब्लू लाइट भी चलूंगा और यहाँ पर रेड लाइट भी चलूंगा, लेकिन उसकी इंटेंसिटी ये जो वैल्यू है वो डिसाइड करेंगे और उसके हिसाब से आपको कलर मिलेगा। अब मान लो ब्लू वैल्यू यहाँ पर 200 55 रहती है, ग्रीन वैल्यू यहाँ पर 0 रहती है और यहाँ पर भी वैल्यू रहती है 0। इसका मतलब ये होगा कि आपके इमेज में जो पर्टिकुलर पिक्सल है वो ब्लू पिक्सल दिखेगा आपको, राइट। बट इसका कॉम्बिनेशन आपको डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू का मिलेगा, तो यहाँ पर कलर चेंज होगा। इस चीज का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो इस तरीके से अभी हम क्या करते हैं, NumPy Indexing का इस्तेमाल करके हम इमेज को split करते हैं, राइट। और इसमें से आपको जो भी चैनल एक्सेस करना है जिसके ऊपर आपको कोई मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म करना है इन फ्यूचर, तो आप उसको कर सकते हो, राइट। अब हम क्या करेंगे, अब हम split करेंगे किसको, हम इमेज को ही split करेंगे, लेकिन हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम NumPy Indexing का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम यहाँ पर cv2.split function का इस्तेमाल करेंगे, राइट। तो अभी हमारे पास इमेज यही सेम वेरिएबल में है, img variable, इसको हम कॉपी करेंगे और यहाँ पर हम नीचे आएंगे, राइट। और यहाँ पर अभी हम क्या करेंगे, cv2.split function का इस्तेमाल करेंगे। तो हमें यहाँ पर लिखना पड़ेगा cv2.split। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको आपको कुछ पैरामीटर्स देने हैं, लेकिन हमें पता नहीं, तो हम क्या करेंगे, शिफ्ट प्लस टैब बटन को प्रेस करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो हमें यहाँ पर बता दिया गया है कि भाई पैरामीटर आपको यम देना है। वो क्या है, एक इनपुट मल्टी चैनल अरे है। अब ये 2 डायमेंशन हो सकता है, ये 3 डायमेंशन हो सकता है, या ये मल्टी डायमेंशन 4 5 6 डायमेंशन हो सकता है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बट ध्यान रखना आपके पास एक से ज्यादा चैनल होने चाहिए, एक से ज्यादा चैनल नहीं होंगे तो आप उसको split किस तरीके से कर पाओगे, राइट। ये सवाल बनता है। और उसके बाद हमें ये क्या रिटर्न करेगा, हमें ये रिटर्न करेगा सिंगल सिंगल चैनल, जितने भी हमारे पास चैनल अवेलेबल है उसका वो सिंगल सिंगल चैनल वो हमें रिटर्न करेगा। तो चलो यार अभी हमें क्या करना है, हमें इसको देना है इमेज। तो हमारा इमेज इस वेरिएबल में हमारे पास मल्टी चैनल अवेलेबल है, तो हम क्या करेंगे, split फंक्शन को दे देंगे। अब आप सभी को पता है कि यार हमारे पास जो IMG है, राइट, ये IMG में हमारे पास टोटल 3 चैनल है, यहाँ पर आप देख सकते हो उसका शेप लेके। तो अब हमें क्या मिलेंगे, हमें टोटल 3 चैनल्स मिलेंगे। अब इस चैनल को हमें कोई वेरिएबल को असाइन करना पड़ेगा, तो हम उसको वेरिएबल को असाइन कर सकते हैं, पर ध्यान रखना है जब हम OpenCV का इस्तेमाल करके कोई इमेज को रीड करते हैं तो वो इमेज ब्लू जी आर फॉर्मेट में रहती है, तो split फंक्शन भी हमें वही सीक्वेंस में चैनल अवेलेबल करके दे देगा। तो हमें सबसे पहले वो क्या करेंगे, वो हमें ब्लू चैनल देगा, नेक्स्ट हमें वो ग्रीन चैनल देगा, नेक्स्ट हमें वो रेड चैनल देगा। तो हमें ये टोटल 3 चैनल्स देंगे, क्योंकि जो हमने IMG variable provide किया इसमें टोटल 3 चैनल्स अवेलेबल है। तो चलिए यार इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा split फंक्शन ने सक्सेसफुली हमारे पास जो इमेज थी उसको split कर लिया है। अब आप चाहते हो कि यार हमें बी को भी देखना है, हमें जी को भी देखना है और हमें आर को भी देखना है, तो हम क्या करेंगे, हम डायरेक्ट बी को कॉल करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास सेम अरे मिल चुका है जब हमने NumPy Indexing का इस्तेमाल किया था, यहाँ पर आप देख सकते हो, राइट। सेम वैल्यू, सेम वैल्यू यहाँ पर भी अवेलेबल है और सेम वैल्यू यहाँ पर भी अवेलेबल है, राइट। अब इसका आपको शेप देखना है तो सेम यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, बी डॉट शेप, राइट। तो यहाँ पर आप बी डॉट का भी शेप देख सकते हो। उसी तरीके से आप ग्रीन को भी एक्सेस कर सकते हो, इसका शेप भी देख सकते हो। उसी तरीके से आप रेड चैनल को भी एक्सेस कर सकते हो, राइट। तो इस तरीके से अभी हमने split फंक्शन का इस्तेमाल करके इमेज को split कर लिया है, राइट।
अब यहाँ पर आप देखोगे कि भाई हम split फंक्शन का इस्तेमाल करें या NumPy Indexing का इस्तेमाल करें। तो यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा कि आपको टाइम सेव करना है, आपके पास कंप्यूटेशन पावर कम है तो आपको NumPy Indexing को फॉलो करना पड़ेगा, NumPy Indexing को फॉलो करना पड़ेगा। जब आपके पास कंप्यूटिंग पावर कम है, आपको कम टाइम के अंदर आपको ऑपरेशन परफॉर्म करना है तब, राइट। और यहाँ पर मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाना चाहूंगा कि ये किस तरीके से काम करता है। तो यहाँ पर जस्ट मैंने आपको बता भी दिया है, ये वार्निंग है, cv2.split is a costly operation in terms of time, so do it only if you need it, otherwise go for NumPy indexing, right. इस ब्लॉग के ऊपर आप जाकर रेफर भी कर सकते हो, ये ऑफिशियल साइट है, राइट। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर आपको दिखाएंगे कि भाई टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, टाइम कैलकुलेशन आपको split फंक्शन का इस्तेमाल करके कितना टाइम लगेगा और आपको NumPy Indexing करते वक्त आपको कितना टाइम लगेगा, राइट। तो यहाँ पर अभी मैं क्या करूंगा, जो हमारा IMG वेरिएबल है उसमें तो हमारे पास इमेज अवेलेबल है, तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा, एक फॉर लूप लगाऊंगा, फॉर आई इन रेंज, मैं क्या करूंगा 100 बार हमारे इमेज को split करूंगा। तो यहाँ पर मैं लूंगा 100, राइट। उसके बाद मैं आऊंगा नीचे और यहाँ पर मैं क्या करूंगा, r comma g comma red equals to क्या करूंगा, cv2.split, राइट। और इसको मैं क्या करूंगा, इमेज दूंगा img, तो वो क्या करेगा, 100 बार इमेज को split करेगा, राइट। अब फिलहाल हम शो कुछ नहीं करेंगे क्योंकि हमें यहाँ पे टाइम कितना लगता है 100 इमेज को split करने के लिए यहाँ पर हम देखने वाले हैं, राइट। तो या हमें टाइम को कैलकुलेट करना है, तो हमारे पास एक मॉड्यूल है इंपोर्ट टाइम, राइट। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर लेंगे start underscore time equals to हम क्या करेंगे, टाइम डॉट टाइम, ओके। और उसके बाद हम क्या करेंगे, हमारे पास रहेगा एंड टाइम और यहाँ पर लेंगे हम end underscore time equals to time dot time. इसको मैं समझाऊंगा, आप चिंता मत करो। और यहाँ पर मैं प्रिंट करूंगा total time taken to split 100 images, okay. और यहाँ पर मैं उसको क्या करूंगा, end time minus start time, right. तो चलो यहाँ पर मैं आपको कोड को फिर से एक बार समझा देता हूँ। तो हम क्या करेंगे, हम टाइम मॉडल को इंपोर्ट करेंगे और यहाँ पर हमारा जो करंट टाइम रहेगा हम वो लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम फॉर लूप लगा देंगे और 100 बार हम इस फॉर लूप को एग्जीक्यूट करेंगे। तो 100 बार ही क्या करेंगे, एक बार इमेज लेंगे, उसको split करेंगे, फिर से सेम इमेज लेंगे, फिर से उसको split करेंगे, फिर से इमेज लेंगे, फिर से split करेंगे, ऐसा वो 100 टाइम split करेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, फिर से करंट टाइम को लेंगे और करंट टाइम इस वेरिएबल में हम सेव करेंगे। और हम क्या करेंगे, end time minus start time को सब्सट्रैक्ट करेंगे, तो हमें क्या मिलेगा कि टोटल ये जो ऑपरेशन परफॉर्म होने के लिए हमें कितना टाइम लगेगा, राइट। तो चलिए यार इस कोड को एग्जीक्यूट करते हैं और देखते हैं कि split फंक्शन को 100 इमेज को split करने के लिए कितना टाइम लगता है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास जो टाइम लगा है 100 इमेजेस को split करने के लिए, जब हम हमने cv2.split function का इस्तेमाल किया तो यहाँ पर हमारे पास 0.6761 सेकंड्स हमें लगे हैं 100 इमेजेस को split करके। अब हम क्या करेंगे, हम यही सेम ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे NumPy Indexing का इस्तेमाल करके। तो यहाँ पर हमने लिया NumPy Indexing के लिए, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, split, split के जगह पर हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर लेंगे img colon comma colon comma zero, right, और ये हमारे रहेंगी ब्लू वैल्यू, ब्लू। उसी तरीके से हम क्या करेंगे, ग्रीन को भी करेंगे और रेड को भी करेंगे। तो चलो मैं कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर हमने लिया ग्रीन चैनल, ग्रीन चैनल का इंडेक्स लिया वन, यहाँ पर हमने लिया रेड, रेड का और रेड का इंडेक्स लिया हमने यहाँ पर दो, राइट। तो अभी हम क्या करेंगे, हम NumPy Indexing का इस्तेमाल करके 100 इमेजेस को split कर रहे हैं और यहाँ पर हम देखेंगे कि हमें कितना टाइम लगता है सब इमेजेस को split करने के लिए NumPy Indexing का इस्तेमाल करके। तो चलो इस कोड को एग्जीक्यूट करते हैं और यहाँ पर आप देखें तो आपके सामने रिजल्ट आ चुका है कि आप जब NumPy Indexing का इस्तेमाल करके सब इमेजेस को आप split करते हो तो आपको टोटल 0.0019 सेकंड आपको लगे हैं। तो कितना फास्ट है NumPy Indexing as compare to cv2.split, तो इस वैल्यू से आप सब्सट्रैक्ट करके देख सकते हो। इसको मैं कॉपी करूंगा और माइनस करूंगा जो हमारे पास करंट वैल्यू है। तो यहां पर आप देख सकते हो जो NumPy Indexing वो 0.67411 सेकंड से ये आगे है split फंक्शन से, राइट। तो जब भी आप इंडेक्सिंग करते हो तो आपको टाइम सेव करना है तो आप NumPy Indexing को यूज कर सकते हो, राइट। तो यहाँ पर हमने देख लिया कि भाई split हम किस तरीके से करते हैं। अब यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात यह आती है कि जो हमारे पास अभी split करके जो हमें सिंगल सिंगल चैनल मिल चुके हैं, रेड चैनल मिला है, हमें ग्रीन चैनल मिला है और हमें ये ब्लू चैनल मिला है। अब इस चैनल को हम विजुअलाइज करेंगे एज अ इमेज के फॉर्मेट में, ये तो किस तरीके से हमें दिखेंगे। तो कोई नहीं, हमें ऊपर का ही कोड यहाँ पर यूज करना है। तो चलो इस कोड का मैं इस्तेमाल करूंगा और नीचे आऊंगा मैं और यहाँ पर मैं क्या करूंगा, इमेज शो करूंगा, शो सिंगल चैनल्स, राइट। तो चलो यहाँ पर हम सिंगल चैनल्स को हम शो करेंगे, B B B B, okay. तो यहाँ पर हमने सेम कोड ले लिया है। अब यहाँ पर हम क्या करते थे, हम आईएमजी को रीड करके इमेज को रिसाइज करके हम क्या करते थे, हम थ्री डायमेंशन चैनल को शो करते थे। तो यहाँ पर अभी हम क्या करेंगे, हम वन डायमेंशन चैनल को शो करेंगे। तो यहाँ पर हमने लिया IMG colon comma colon comma, हमने लिया ब्लू इमेज, राइट। तो हम ब्लू इमेज को शो करेंगे क्योंकि यहाँ पर हमने लिया है जीरो, तो मॉडल ब्लू इमेज लिखती है यहाँ पर ब्लू इमेज, राइट। तो चलो इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं कि हमें भाई ब्लू इन ब्लू चैनल हम लेते तो हमारे पास जो इमेज मिलती है वो इमेज किस तरीके से दिखती है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो जब हमने ब्लू चैनल लिया तो हमारे पास जो इमेज मिली है वो ब्लैक एंड व्हाइट इमेज मिली है। अब आप बोलोगे कि भाई हमारे पास ब्लू चैनल है तो ब्लू चैनल लिया हमने तो हमारी इमेज ब्लू होनी चाहिए। तो आपको बताना चाहूंगा कि हमारे पास जो अभी इंडेक्स जो हमें चैनल मिला है हमारे पास सिंगल चैनल है। तो ब्लू चैनल ब्लू इमेज को दिखाने के लिए आपके पास टोटल थ्री चैनल होने चाहिए, क्योंकि क्योंकि जब लाइट ब्लिंक होंगे, राइट, तो लाइट ब्लिंक होने के वक्त आपका ग्रीन लाइट बंद होगा, आपका रेड लाइट बंद होगा और उसके बाद सिर्फ और सिर्फ आपका ब्लू लाइट चालू होगा। बट फिलहाल क्या हो रहा है, फिलहाल हमारे पास जब हम सिंगल चैनल लेते हैं तो हमारे पास एक ही लाइट मिलता है और वो लाइट एक नॉर्मल लाइट रहता है, जैसे कि वो जैसे उसको वैल्यू जीरो मिलेंगे तो वो ब्लैक होगा और जैसे वैल्यू बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे टू फाइव फाइव तक तो वैल्यू तो जो लाइट रहेगा ना, वो जो पिक्सल रहेगा वो ग्लो होते रहेगा, ग्लो होते रहेगा, ग्लो होते रहेगा। तो जैसे वैल्यू टू फाइव फाइव मिलेंगी तो वो आपको व्हाइट कलर मिलेगा यहाँ पे, और मान लो वैल्यू जैसे डिक्रीज होती है तो आपके ग्रेडिंग के हिसाब से आपको जो पिक्सल यहाँ पे मिलेगा वो काला काला होते मिल जाएगा, राइट। तो इसीलिए जब सिंगल चैनल मिलता है तो आपको ब्लैक एंड व्हाइट इमेज मिलती है, राइट। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। उसी के साथ आप मान लो यहाँ पर आप ब्लू इमेज ले लिया हमने, उसके साथ आप यहाँ पे ग्रीन चैनल लेते हो तो आपको क्या मिलेगा, चलो यहाँ पर मैं आपको शो ही कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिया है ग्रीन और यहाँ पर मैंने वैल्यू ली है ग्रीन की इंडेक्सिंग वन और यहाँ पर मैंने लिया है रेड और यहाँ पर हमने वैल्यू ली है टू, ओके। और अभी जो हमारे पास इमेज मिलेंगे वो बड़ी बड़ी इमेज मिलेंगी, तो मैं इसको रिसाइज कर लेता हूँ फोर बाई फोर में, मतलब फोर हंड्रेड बाय फोर हंड्रेड में। तो चलिए इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास टोटल थ्री इमेजेस मिल चुकी है। तो यहाँ पर आपको मिली ये, ओके, ये फर्स्ट मैं आपको सीक्वेंस में कन्वर्ट कर करके दे देता हूँ। तो हमारे पास जो फर्स्ट इमेज है वो है इमेज ये ब्लू इमेज, राइट। ये है हमारे पास ग्रीन इमेज और ये है हमारे पास रेड इमेज, मतलब ये चैनल है, इमेज रेड नहीं है, राइट। तो यहाँ पर आप बोलोगे कि भाई ये ब्लू इमेज हमें तो थोड़ी गाढ़ी दिख रही है, मतलब डार्क दिख रही है। तो यहाँ पर हमारे पास जो ब्लू चैनल में जो वैल्यूज है उसकी जो इंटेंसिटी यहाँ पर हमें कम मिल रही है, उसकी वजह से ये हमें डार्क इमेज मिल रही है। और यहाँ पर ग्रीन में क्या हो रहा है, ग्रीन में जो हमें वैल्यू मिल रही है उसकी जो इंटेंसिटी है थोड़ी हाई है, उसकी वजह से हमें ये थोड़ी ब्राइट इमेज मिल रही है। और उसके बाद जो रेड चैनल में जो वैल्यू की जो इंटेंसिटी है वो उससे भी हाई है, उसकी वजह से हमारे पास जो ये इमेज है वो हमें थोड़ी ज्यादा ब्राइट दिखाई दे रही है, राइट। तो चलो मैं इसको वैल्यू के साथ भी आपको शो करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले इस इमेजेस को मैं क्लोज करता हूँ। तो चलो ऊपर आते हैं। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, जो मैट्रिक्स है ना, ये मैट्रिक्स को आप कंसिडर करके देख सकते हो कि भाई ये वैल्यू है, उसके बाद ये वैल्यू है और उसके बाद ये वैल्यू है, राइट। तो इसकी वजह से आपकी जो वैल्यू, आपकी जो इमेज है उसकी इंटेंसिटी आपको कम ज़्यादा मिलेंगी। तो जीरो का मतलब होता है कि आपका पिक्सल ब्लैक रहेगा, जीरो से आगे बढ़ेंगे वैल्यू तो आपका जो लाइट रहेगा वो धीरे धीरे ग्लो हो जाएगा, ग्लो हो जाएगा, और जब टू फाइव फाइव मिलेगा तो आपका लाइट पूरा ग्लो हो जाएगा। तो उसके हिसाब से आप देख सकते हो कि आपकी इमेज में जो पिक्सल है उसका कलर क्या होगा, राइट। तो यहाँ पर आपने देख लिया कि भाई जब हम NumPy Indexing का इस्तेमाल करके आपकी इमेज किस तरीके से दिखती है। अब हम क्या करेंगे, हम हम split फंक्शन का इस्तेमाल करके देखेंगे कि हमारे पास split फंक्शन का इस्तेमाल करने के बाद इमेज किस तरीके से मिलती है। तो सेम यहाँ पर हम क्या करेंगे, C V two dot split करेंगे और split को हम क्या करेंगे, I M G image देंगे और ये हमें क्या करेंगे, हमें देगा B comma G comma R channel देगा। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, हमें जस्ट यहाँ पर लिखना है B comma G comma R, right. तो चलिए इसको एग्जीक्यूट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सेम यहाँ पर हमें इमेज मिली, इसमें कोई चेंजेस नहीं मिला है। तो आप NumPy Indexing का इस्तेमाल करो या आप split फंक्शन का इस्तेमाल करो, आपको सेम चैनल यहाँ पर मिलने वाले हैं, राइट। तो इस तरीके से हमने देखा कि split फंक्शन किस तरीके से काम करता है। अब हम क्या करेंगे, अब हम मान लो आपके पास ये जो चैनल है डिफरेंट डिफरेंट चैनल है, आपको अलग अलग चैनल मिल चुके हैं। अब आपको क्या करना है, इस चैनल को मर्ज करना है और उसके बाद आपको इमेज को शो करना है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, तो उसके लिए आपके पास एक सिंपल फंक्शन है जिसका नाम है मर्ज। क्या नाम है, इसका नाम है मर्ज फंक्शन। तो मर्ज फंक्शन को आपको देखना है, तो यहाँ पर लिखता हूं मैं C V two dot merge, right. और इसको हम कौन से कौन से पैरामीटर दे सकते हैं, तो चलो यहाँ पर मैं दिखाता हूँ आपको। तो इसको भी आप डिफरेंट डिफरेंट मतलब ज्यादा पैरामीटर नहीं दे सकते हो। यहाँ पर है एमवी, इसका मतलब होता है parameter M V input vector of matrices to be merge. All matrices in MV must have the same size and same depth. तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि आपको मल्टीपल चैनल को मर्ज करना है। तो सबसे पहले जो रिक्वायरमेंट चीज है कि जो जितने भी आपके पास चैनल्स है उनकी विड्थ एंड हाइट सेम होनी चाहिए और उसी के साथ उसकी जो डेप्थ है, राइट, वो डेप्थ भी सेम होनी चाहिए, तभी आप मल्टीपल चैनल को आप मर्ज कर पाओगे। और उसके बाद हमारे पास दूसरा पैरामीटर है DST, the output array of the same same size and the same depth as MV0. Number of the channels will be total number of the channel in the matrix array. इसका मतलब ये होता है कि आप जितने मल्टीपल चैनल दोगे तो उस मल्टीपल चैनल को मर्ज करने के बाद आपको उतने ही चैनल की आपको एक NumPy array आपको मिल जाएगा विथ सेम डेप्थ के साथ, राइट। तो चलो यार, अब हम क्या करते हैं, हम मर्ज फंक्शन को क्या देना है, सबसे पहले मर्ज फंक्शन को आपको मल्टीपल चैनल्स देने हैं। तो यहाँ पर आपको लिखना है स्क्वायर ब्रैकेट, और जैसे कि अभी हमारे पास ऑलरेडी ये डिफरेंट डिफरेंट चैनल से बी जी आर, तो हम क्या करेंगे, इसको देंगे B comma G comma R. तो चलो इसको एग्जीक्यूट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे सारे के सारे चैनल मर्ज हो चुके हैं, राइट। यहाँ पर आप देख सकते हो, और उसका आपको शेप देखना है, तो चलो नीचे आता हूँ मैं, और नीचे आने से पहले चलो इस वैल्यू को मैं एक वेरिएबल को असाइन ही कर देता हूँ, M I M G merge, I M G underscore merge. इसमें क्या है, जितने भी हमने टोटल थ्री चैनल्स दिए थे उस थ्री चैनल्स मर्ज हो चुके हैं।
तो इसको हम शो भी करेंगे, तो यहाँ पर आप शो करके देख सकते हो, राइट। और उसके बाद हम उसका शेप देखेंगे, डॉट शेप देखेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास जो इमेज थी हमने रिसाइज किया था, राइट। यहाँ पर हमने इमेज को रिसाइज किया था, यहाँ पर उसको वजह उसकी वजह से हमारी इमेज की अभी जो साइज है वो है 400 बाय 400 है, राइट। नहीं तो आप बोलोगे कि यार हमने सबसे पहले जो इमेज देखी थी वो तो 720 बाय 1280 पिक्सल में थी, तो यहाँ पर आपका डाउट नहीं आना चाहिए, राइट। तो अभी देख सकते हो हमारे पास <clears throat> डिफरेंट डिफरेंट थ्री चैनल्स थे बीजीआर, उसको हमने मर्ज कर दिया है और उसके बाद हमें ये इमेज मिल चुकी है। अब इस इमेज को भी आप शो करना चाहते हो तो सिंपल है यार, वही हमारा ऊपर का कोड है, इसको हम कॉपी करेंगे, इसको, इसको हम कॉपी करेंगे और मैं पूरा आपको एग्जांपल के साथ शो करना चाहता हूँ, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर सब कुछ दे दिया है, मॉडल वॉडल इमेज में सब कुछ यहाँ पर दे दिया है। तो जस्ट यहाँ पर हमने split किया है, तो उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, इस फंक्शन को हम कॉपी करेंगे IMG, और यहाँ पर हमने split किया है, तो यहाँ पर हम उसको पेस्ट करेंगे और जो यहाँ पर हमने split किया था वही हमने उसको दे दिया है। और यहाँ पर हमारे पास सिंगल इमेज रहेंगे तो उसको हम शो करेंगे। तो चलो यार इसको मैं कॉपी करता हूँ और नीचे आता हूँ और यहाँ पर हम क्या करेंगे, merge, merge model image, right. तो ये अभी हमें कलर इमेज मिलेंगे, ध्यान रखना आपको। तो ये हमने वेरिएबल इसको पास कर दिया है, राइट। फिर से इस कोड को मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर हमने इमेज को रीड किया है और उसको रिसाइज किया है 404 में, राइट। नेक्स्ट हमने क्या किया, हमने इमेज को split किया है, तो हमारे पास टोटल थ्री चैनल मिले हैं, सिंगल सिंगल चैनल। और उसके बाद हमने फिर से उस चैनल को मर्ज किया है और हमारे पास एक थ्री डायमेंशन फिर से हमें इमेज मिली है। और इसी के साथ जो हमारे पास split किए हुए हमारे पास जो इमेजेस थी उसको हमने शो भी कर लिया है और उसके बाद जो हमने मर्ज की इमेज है उसको हमने यहाँ पर शो किया है, राइट। तो चलो इसको एग्जीक्यूट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास जो सिंगल सिंगल चैनल थी उसकी हमने इमेज को शो कर दिया तो हमें ब्लैक एंड व्हाइट इमेज मिली। और जब हमने टोटल चैनल को मर्ज कर लिया तो हमारे पास जो इमेज मिली वो कलर इमेज मिली है, यहाँ पर आप देख सकते हो, राइट। तो यहाँ पर कुछ लॉस नहीं होता, जब भी आपके पास कोई इमेज है उसको आप split करते हो और उसके बाद आप मर्ज करते हो तो आपका जो भी डेटा है वो लॉस नहीं होता है, राइट। तो यहाँ पर आप सोचोगे कि भाई हमें मर्ज कब करना है, हमें split कब करना है, तो ये डिपेंड करता है कि आप कौन से ऑपरेशन परफॉर्म करते हो। तो उस ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए आप split करेंगे और उसके बाद आप उस पर्टिकुलर इमेज को मर्ज करेंगे, राइट। तो यहाँ पर डेमोन्स्ट्रेशन के लिए मैंने split किया है और उसके बाद आपको मर्ज किया है। नहीं तो आप बोलोगे कि भाई आपने यहाँ पर किस लिए split किया है और split करने के बाद आपने फिर से इसको क्यों मर्ज किया है, ये तो आपने बिन फालतू का काम किया है, आप ऐसे बोलोगे। बट यहाँ पर ध्यान रखना है, आप split इसीलिए करते हो कि जब भी आपको पर्टिकुलर चैनल के ऊपर आपको पर्टिकुलर ऑपरेशन परफॉर्म करना है तब आप उसको split करते हो, राइट। और उसके बाद जितने भी आपके पास डिफरेंट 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 चैनल्स होते हैं उसको आप मर्ज करते हो, राइट। तो सेम यहाँ पर मैंने C two dot split function का इस्तेमाल किया है, तो आप क्या कर सकते हो, NumPy Indexing का इस्तेमाल करके भी split कर सकते हो और सारे वे, सारे के सारे जो आपके पास चैनल्स है उसको आप क्या कर सकते हो, सेम यहाँ पर मर्ज कर सकते हो, इसमें कोई इश्यू नहीं आएगा।
आने वाले नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हम देखेंगे कि जो हमारे पास इमेज है, राइट, तो हमने यहाँ पर सिंगल सिंगल चैनल को एक्सेस किया था और उसके बाद हमें जो इमेज मिली थी वो हमें ब्लैक एंड व्हाइट इमेज मिली थी। लेकिन जो हमारे पास रेड चैनल है, ब्लू चैनल है एंड ग्रीन चैनल है, तो उनका इस्तेमाल करके हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास इमेज है उसको हम red image, blue image and green image किस तरीके से कन्वर्ट करके शो करेंगे, तो उसके बारे में हम आने वाले ट्यूटोरियल में देखेंगे। बट यहाँ पर आप उसका एग्जांपल देख सकते हो कि हमारे पास जो सेम चैनल थे उसको हमने किस तरीके से red and blue and green image में शो किया है। तो चलो यार इस ट्यूटोरियल को हम यहाँ पे एंड करते हैं और आज के ट्यूटोरियल में हमने जो भी देखा है कि हम किस तरीके से कोई इमेज को split करते हैं, मर्ज करते हैं, यहाँ पर हमने जो भी प्रैक्टिकल करके देखा है, यहाँ पर जो भी हमारे पास Source code है वो Source code आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वेबसाइट की लिंक मिल जाएंगी, वहां पर आप जाओगे तो ये Source code आपको डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा। तो चलो यार इस ट्यूटोरियल को हम यहाँ पे एंड करते हैं, मिलेंगे हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए सीखते सिखाते कुछ इंप्लीमेंट करते रहो। धन्यवाद।